है लो एंड नमस्कार माई डियर यंग फ्रेंड्स एंड जो भी लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं मैं आपका सिबियेसी दोस्ट संजेप परवाद इस वीडियो में हम लेकर के आये है दो लेटेस्ट अप्डेट जो सिबियेसी ने फिला ले दिये है रिसेंट विक में दिये है तो उसके बारे में चर्चा करेंगे इसमें सबसे पहला यह है प्रमोटेंग इंडेन क्लासिकल म्यूजिक एंड कल्चर और दूसरा है यहां पर क्या है यह दोनों चीजे उसके बारे में डिटेल में जानका है इस वीडियो में मैं आपको दूँगा तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यह कहां पर किस लेवल पर काम आएगा जो भी सीबेसी स्कूल्स में वर्क करते हैं जो भी उससे एसोसियेटेड है 2021 का यहां पर लिखा है कि Dear Principles, the present as well as the last academic sessions have been challenging for students and teachers alike, the COVID-19 pandemic thrust the entire education system into an unprecedented and untried era of blended learning, तो हम सब यहां पर पूरे दो साल से 2020 से लेकर के 2021, 19 से हमारा सुरू हो गया था यह, तो 19 से लेकर के सारी चीजे यह परिस्थिती हमारे सामने हैं और हम इसको फेस कर रहे हैं तो यहां पर इतन unprecedented time है यह चल रहा है हमारे education sector के लिए खास कि हमने इतने सारी चीजे इसमें देखी है कि हम सब जानते हैं इसके जो भी adverse effects है वो सब हमें पता है, तो इसको लेकर करके यहां पर CBSE का कहना है, blended learning को promote करना है, तो वो blended learning का जो भी concept है वो बार-बार यहां पर repeat किया जाता है, adapting quickly and effectively to the changing demands of students and the novel digital classroom, तो यहां पर जो offline system था, उसको पूरा यहां पर बंध हो चुका था, तो वो बंध हो चुका था, उसको हम online लेकर के आए, काफी teachers थे, जिनको पता नहीं था, computer use करना, mobile operate करना, कुछ बहुत सारी चीजे नहीं जानते थे, सारी चीजे यहां पर सीखे, और उन्होंने एक remarkable यहां पर, हम victory कह सकते हैं इसको, तो remarkable performance दिया है, और इन दो साल में अपना जो भी योगदान है, वो दिया है, तो इसलिए सभी teachers को salute करना चाहिए, मैं salute करता हूँ सभी teachers को, जो भी teachers यहां पर है, तो इन्होंने यहां पर बहुत कोशिश की है, और students की demand, और students को समझा है, और किस level, कौन-कौन से level तक हम गये है, वो सब हम जानते है, students को education provide करने के लिए, बहुत सारे teachers का यहां पर personally भी loss हो गया है, बहुत सारे teachers का job loss हुआ होगा, salary में loss अभी भी चल रहा है, कितने लोगों का, salary कट रही है, कट के आ रही है, या properly नहीं आ रही है, delay ह हो रही है, यह सारे problems के बीच, हम सब गम को बुला करके, हम यहां पर एक जुट हुए, और इतने सारे, जो भी stress था, उस stress को manage किया है, तो इसलिए सबी teachers को एक बार तो हम thank you भी कह सकते हैं, और salute भी करेंगे, तो यहां पर आगे जो है, this was also a time for reflection of our teachers, as well as CBSE, the pandemic posed some crucial questions, how can we support our students, are we transacting the curriculum as desired, are we achieving the desired learning outcomes, have our students peak the core skills to avoid increasing learning gaps in higher classes, तो यह कुछ questions है, जो हमें यहां पर figure out करना है, तो CBSE facilitates its schools by preparing resources to support the teaching learning journey, तो यही यहां पर essential concept document के नाम से यहां दिया गया है, तो teaching learning journey के लिए कुछ ऐसा documentation होना चाहिए, कोई ऐसा universal हम कह सकते हैं, यहां जैसे लिए यहां जैसे लिए resources जो create होगा, तो उसके बारे में बात किये, it is a challenge for teachers to identify what is core and essential learning that must not be watered down or left out at any cost, even the uncertainty of the pandemic, तो ऐसा pandemic भी आता है, ऐसे कोई situation भी आती है, तो उसमें उसका level down नहीं होना चाहिए, कुछ एक standard बना है, और जो standard बना है, उस standard तक तो रहना ही चाहिए, तो इसके लिए यहां पर एसे के लिए यहां पर essential core concepts का एक document प्रिपर किया गया है, English में, Math में और EBS Science के लिए, with the limited time available to teachers in the remainder of the academic session, this document will guide them on what key ideas to focus on the minimize, to learning laws, तो ऐसा कुछ होता है, तो कौन से minimum area रहेंगे, कि इतना, जिसे हम MLP बोल सकता है, minimum learning plan जिसे कह सकता है, तो उतना तो होना ही चाहिए बच्चे में, उसके according के document प्रिपर किया गया है, We hope that teachers will be able to refer to this list of concepts while making their lesson plans, in order to answer that, these essential concepts are covered, and give sufficient time during the teaching learning process, और इसी के लिए lesson plan बन तक बनाते समई, इतने topics cover होने चाहिए, और होने ही चाहिए, ऐसा यहाँ पर है, तो यह था, यह पहला update आज का, यहाँ पर जो भी concept अगर कुछ है, तो देखते है, यहाँ पर तो कुछ दिया नहीं है, तो essential document जैसे आएगा, मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा कि कहा लिंक है, किस तरीके से operate हो गया है, चली, next यहाँ पर देखते है, आगे CBSE जैसे इस प्रकार से यहाँ पर कुछ नई चीजे देगी, तो मैं आपको तुरंत ही यहाँ पर update देदूगा, यहाँ पर देखे है, promoting Indian classical music and culture, तो उसके for all-round development of the students and the support extended by co-scholastic activities such as music, dance and arts towards achieving the same, तो यहाँ पर हम जानते है कि CBSE holistic development पर फोकस करती है, तो music, art, dance, हो सारी चीजे यहाँ पर equally academics के साथ importance दिया जाता है, तो equally चलनी चाहिए, तो उसको चलते है, providing opportunities for students to nurture and develop their innate creative talents is responsibility of the school and society in general, तो यहाँ पर school or society के लिए यह यहाँ चलनी चाह सारी चीजे जिम्मेदारी है, तो उनको यहाँ पर ऐसे opportunities provide करने चाहिए, performing arts and fine arts help the students develop aesthetics, balance, self-fulfillment, etc, तो यह इनके skills है, तो यह skills यहाँ पर develops होते है, यह skills जो है, intelligence जो है, वो develop होता है इसका, in this fast changing globally connected world, it is crucial to strengthen the crucial roots by preserving, promoting and popularizing national heritage, तो इसके साथ अपना national heritage, music, dance, folk dance, classical, इससे यहाँ पर इसको बड़ावा देना चाहिए, इसे activities को यहाँ पर बड़ावा देना चाहिए, तो the society for the promotion of Indian classical music and culture among youth, SPIC MACAY, M-A-C-A-Y, has been rendering services in this field for last 44 years, it organizes, organizes classical folk music, dance, arts, crafts and other cultural activities to inspire students to appreciate the instant sick value of our national heritage, तो यहाँ पर national heritage के लिए जो opportunities है, वो यहाँ पर student को provide की जाएगी, और यहाँ पर SPIC MACAY करके जो है, वो यहाँ पर यह पर यह provide करता है, तो promotion के लिए यहाँ यहाँ पर यह सारे अलग-अलग activities conduct किये जाते हैं, review of our CBIC suggest the schools to establish culture and heritage club, तो इसके लिए हर स्कूल में culture और heritage club होना चाहिए, for formally taking of such activities, SPIC MACAY will extend their resources as knowledge partners to culture and heritage clubs in the school, तो यह यहाँ पर जो भी knowledge हों शेर करेंगे, resources शेर करेंगे उसके लिए, तो यह यहाँ पर update था, यहाँ जो नोडल पर्शन का जो contact detail है, वो यहाँ पर दिया है, the national coordinator schools, 41-42 लकनोव रोड नियर विश्वर विदिलया, metro station डेली, यहाँ पर email ID है, heritage club at the red specific mackay.com, और यहाँ पर नेहा अश्रमा at the red specific mackay.com, तो यह यहाँ पर number भी दिये है, तो आप contact यहाँ पर कर सकते हैं, तो यह दो update यहाँ पर थे आज, आशा रखता हूँ कि आपको update अच्छे लगे होंगे, वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा है, लाइक कर दीए, शेर करें अपने college के साथ, और CBC के जो भी जुड़े हुए लोग है स्कुल से, तो उन तक यह इस वीडियो को पहुंचाएं, चले मिलते हैं किसी नए update के साथ, तब तक के लिए अपना खाल रखें, और अपने परिवार का खाल रखें, ऐसे ही वीडियो देखते रहें, लाइक करें, शेर करें, चैनल पे झाल झाल